MPs and MLS को Parliamentary Privileges या Immunity मिले कि Under Article 105 Clause 2 and Article 194 Clause 2 in Case of Bride, यानि कि अगर वो किसी तरीके का Bride लेते है या देते हैं, उस Condition में भी क्या Immunity उनके उपर अपलाए हो कि Article 105 Clause 2 and Article 194 Clause 2 क्या कहता है? ये एक तरीके की Immunity और Parliamentary Privileges प्रवाइड करता है MPs and MLS को किसी भी तरीके का उनके Criminal Action रही होगा, प्रोसीडिंग नहीं होई अगर वो कुछ भी कहती है या करते हैं, पालियमेंट या Assembly के अंदर, इसी को समझने के लिए हमें थोग वोड़ा सा हिस्ट्री में जाना पड़ेग जिसके चैप्टे में उनके Against Complaint रही होगा, अब उसी Complaint को उन्होंने Supreme Court के अंदर चैलेंज गिया, Supreme Court में PV नरसे बार आओने ये का, कि as per article 105 clause 2, मुझे ये Immunity मिली हुई है, कि मैं पालियमेंट में क्या करता हूँ, किसके Against वोट करता हूँ, उसके चैप्टे में मेरे अधिस कोई भी Criminal Proceeding Initiate नहीं की जासा, और इसी के चलते हुए Supreme Court की Five Judges Bench ने एक Judgment डिलिवर किया, जो की Three is to Two की मिजॉरिटी के साथ डिलिवर किया गया, जिसमें ये कहा कि as per article 105 clause 2, ये पालियमेंटि इमिनिटी और पर विलेज़ेज, MPs को ग्रवाइड है, जिसके चलते हुए उ offense है, तो ये किसी भी तरीके से एक इमिनिटी प्रवाइड नहीं करता है, किसी भी MP और MLA को under article 105 clause 2 and 194 clause 2, चाहे कोई भी MP हो, चाहे कोई ही MLA हो, वो किसी भी तरीके से पालियमेंटि प्रूसेडिंग के चलते हुए भी किसी को ब्राइब करता है, ये ब्राइब एकसेप करता है, तो ये एक criminal offense होगा और इससे उनको immunity नहीं प्रवाइड, फॉलो लो शात्राफ और मोर निगर अप्डेट्स,